Hey guys, welcome back to channel, this is the YouTube boy with you. World cup 1992 repeat होता दिख रहा है। इंडिया की हार की वो कौन कौन सी वजह थी, किन किन वजहों से भारतीय टीम हारी और हार के बावजूद भी भारत के घर कौन सी ट्रॉफी आ रही है, अगर ये सब आप जानना चाहते हो तो आपको हमारा नया चैनल चेकआउट करना होगा INETV 2.0, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, वीडियो खत्म होते होते, और आई बटन पे भी मिल जाएगा, कहीं से भी चेकआउट कर सकते हो। तो फाइनल मुकाबला पाकिस्तान और इंग्लैंड के बीच में खेला जाने वाला है। एमसीजी का मैदान है, 13 नवंबर को ये मुकाबला खेला जाएगा, 1:30 बजे से आप लाइव देख सकते हैं। जहां से पाकिस्तान की टीम चली थी वहीं पे पहुंच चुकी है। सामने है विस्फोटक इंग्लैंड। देखना यह दिलचस्प होगा कि पाकिस्तान की टीम ये मैच जीतती है या फिर इंग्लैंड की टीम। दोनों ही टीमों के ओपनर्स बहुत ज्यादा खतरनाक हैं और अगर दोनों टीमों में से किसी के भी ओपनर टिक जाते हैं तो फिर मुकाबला वही टीम जीतेगी। शुरुआत करते हैं आज के हमारे गिव अवे क्वेश्चन से, जिसका जवाब देखिए आप 100 रुपए का कैश इनाम सीधे सीधे जीत सकते हो। पहले सेमीफाइनल का विनर मैंने टेलीग्राम पे अनाउंस कर दिया है, दूसरे का भी किया है, लेकिन उस बंदे ने अभी तक रिप्लाई नहीं किया है। अगर आप वीडियो देख रहे हो तो रिप्लाई जरूर करना। तो आज का हमारा सवाल यह है कि player of the match final में कौन होगा। फाइनल मैच है तो सवाल भी थोड़ा बड़ा होना चाहिए। तो प्लेयर ऑफ द मैच कौन होगा, आपको इस वीडियो को लाइक करना है और इस सवाल का जवाब देना है। जो भी गिव अवे का विनर होगा उसको मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर अनाउंस करूंगा। फाइनल अपडेट टीम वहीं पर आती है और जो हमारे साथ टेलीग्राम पे जुड़ता है वो 90% टाइम प्रॉफिट में रहता है, क्लीन स्वीप करता है, two members three members clean sweep करता है। तो इसलिए हमारा टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। शुरुआत करते हैं पिच रिपोर्ट से। तो एमसीजी के मैदान में ये मुकाबला खेला जाने वाला है। 150 के आसपास का एवरेज स्कोर है। बैटिंग फर्स्ट 6 बार और चेस चेस करने वाली टीम 11 बार जीती है। चेस करना इस विकेट पे ज्यादा सही रहता है। 9 बार यहां पर 150 से नीचे का स्कोर बना है, 4 बार 150 से 170 और 3 बार 170 से 190 और एक बार 190 प्लस का भी स्कोर बना है। यहां की विकेट बल्लेबाजों को भी फेवर करती है और इक्वली गेंदबाजों को भी फेवर करती है। आखिरी के जो 4 मुकाबले खेले गए उसमें इंडिया और जिम्बाब्वे के बीच आखिरी मुकाबला यहां पर खेला गया था, उसमें 185 बना था। दूसरी पारी में टीम ऑल आउट हो गई, उससे पहले 157, 160 के आसपास, फिर 160 के आसपास, मोस्ट प्रोबेबली 150 से 160 के आसपास का स्कोर इस ग्राउंड पर हमें देखने को मिलता रहता है। फाइनल का मुकाबला है, प्रेशर होगा दोनों टीमों पे, दोनों टीमों में एक से बढ़कर एक गेंदबाज है, तो मुझे लगता है कि 170 के आसपास का टोटल हमें देखने को मिल सकता है इस मैच में। जो 19 मुकाबले इस ग्राउंड पर खेले गए उसमें 108 विकेट पेसर्स को और 37 विकेट स्पिनर्स को मिले हैं। पेसर्स को इस विकेट पे ज्यादा विकेट मिलते हैं। हेड टू हेड मैचों की बात की जाए तो 27 मुकाबले खेले जा चुके हैं पाकिस्तान और इंग्लैंड के बीच। 9 बार पाकिस्तान जीती है और 18 डबल डबल मुकाबले इंग्लैंड की टीम जीती है, मतलब कि हावी रही है इंग्लैंड की टीम पाकिस्तान के ऊपर टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो इंग्लैंड की टीम का फॉर्म थोड़ा सा बेटर है, हालांकि दोनों टीमें पिछले 5 मुकाबलों में 4-4 मैच जीती है, एक एक मैच हारी है, लेकिन इंग्लैंड की टीम ने बड़ी बड़ी टीमों को हराया। इवन सेमीफाइनल में इंडिया को 10 विकेट से हराया, 10 विकेट से परास्त किया। तो इंग्लैंड बड़ी बड़ी टीमों को मात देकर आ रही है और पाकिस्तान की टीम छोटी छोटी टीमों से भिड़ के आ रही है, तो ये फर्क है। बाकी अगर नंबर्स देखें तो दोनों का इक्वली है। शुरुआत करते हैं पाकिस्तान से, तो इनकी एक्सपेक्टेड प्लेइंग 11 आपको स्क्रीन पर शो हो रही है। विजयी 11 के साथ ये टीम उतर सकती है। बात की जाए स्ट्रेंथ की तो ओपनिंग इनकी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ थी और अभी भी है। और अच्छी बात यह है कि सेमीफाइनल में इनके दोनों ओपनर्स फॉर्म में आते हुए देखे। बाबर का फॉर्म सबसे बड़ा कंसर्न पाकिस्तान के लिए बना हुआ था, लेकिन babar azam ने फॉर्म में वापसी किया। बड़े मैच, बड़े मंच पे बड़े मैच में जो है फॉर्म में वापसी किया। रिजवान फॉर्म में थे लेकिन उतना रन नहीं बना पा रहे थे, 50 उनको कॉन्फिडेंस देगी और दोनों ओपनर्स अगर टिक गए तो फिर मैच का पासा पलट सकते हैं। मिडिल ऑर्डर में मोहम्मद हैरिस वही काम कर रहे हैं जो 1992 में इजमाम ने किया था, बट हैरिस 30, 25, 30 ऐसे करके स्कोर करें, कंसिस्टेंसी जरूर दिखा रहे हैं, बट अगर ओपनर्स नहीं चले तो हैरिस भी कुछ नहीं कर पाएंगे। गेंदबाजी इनकी दूसरी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है, दूसरी क्या पहली आप कह सकते हैं कि गेंदबाजी इनकी पहली सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है। हरीश रऊफ बहुत ही अच्छी गेंदबाजी करते हैं इंग्लैंड के खिलाफ, इस विकेट पर अच्छी गेंदबाजी कर सकते हैं। शाहीन शाह अफरीदी लगातार तीन चार मैचों से अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं और पहले वाली धार इनकी अब वापस आ चुकी है। नजीम शाह उतने अच्छे टच में दिखाई नहीं दिए हैं, लेकिन शदाब ने बहुत ही अच्छी गेंदबाजी और बल्लेबाजी भी की है जरूरत पड़ने पर, तो ये इनकी स्ट्रेंथ है। मिडिल ऑर्डर इनकी कमजोर कड़ी है और अगर टॉप ऑर्डर कोलैप्स करता है तो, तो फिर ये टीम भी कोलैप्स कर सकती है। आइए देखते हैं कि इनकी टीम से किन किन खिलाड़ियों को हमने अपनी टीम में शामिल किया है। तो सबसे पहले हमने लिया है बाबर को, इंग्लैंड के खिलाफ बड़ा ही अच्छा खेलते हैं, सिर्फ चौदह ही पारियों में 560 रन बना चुके हैं और इंग्लैंड के खिलाफ पिछली पांच पारियों में सत्तासी, छत्तीस ये दो डिसेंट इनिंग देखने को मिली। हाल फिलहाल में फॉर्म अच्छा नहीं था, लेकिन आखिरी मैच में तिरपन रन बनाकर फॉर्म में वापसी किया। इस मैच में रन बनाते हुए नजर आ सकते हैं। तो ये हमारी पहली पिक है। दूसरी पिक है मोहम्मद रिजवान। फॉर्म की बात की जाए तो मोहम्मद रिजवान पहले से ही फॉर्म में थे, बत्तीस, उनचास ऐसे करके स्कोर कर रहे थे, बट आखिरी मुकाबले में फिफ्टी रन इन्होंने बनाया, फिफ्टी ने कॉन्फिडेंस दिया होगा। और ये इंग्लैंड के खिलाफ ये भी अच्छा खेलते हैं, पिछली पांच पारियों में एक, दो, तीन बड़ी पारियां इंग्लैंड के खिलाफ हमें देखने को मिल रही है। ग्यारह पारियों में ही पांच सौ बाईस रन ये इंग्लैंड के खिलाफ बना चुके हैं, यानी कि पाकिस्तान के दोनों ही ओपनर्स इंग्लैंड के खिलाफ अच्छा खेलते हैं, तो दोनों को मैंने उठा लिया है। मिडिल ऑर्डर में मैंने हारिस की तरफ मैं सोचा कि हारिस को ले लूं, हैरिस बहुत ही अच्छा खेल रहे थे, तीस, इकतीस, अट्ठाईस कंसिस्टेंसी के साथ ये स्कोर कर रहे हैं, बट मैंने सोचा कि इनकी जगह हम किसी और को लेते हैं, तो हैरिस को स्किप किया है। शान मसूद भी अच्छा खेलते हैं इंग्लैंड के खिलाफ, छत्तीस, पैंसठ, काफी सारी डिसेंट इनिंग देखने को मिली है और इस वेन्यू पर एक फिफ्टी भी है इनकी, तो आप ट्राई कर सकते हो, मेरी टीम में फिट नहीं बैठते। उसके बाद इफ्तिखार भी अच्छे फॉर्म में है, इक्यावन, इक्यावन, यहाँ पर कई सारी फिफ्टी हमें देखने को मिल रही है, बट मेरी टीम में फिट नहीं बैठे थे। सीधे हमने शदाब को अपनी टीम में पिक किया है, जो कि प्लेयर ऑफ द सीरीज बनने के भी प्रबल दावेदार है। अभी जो लिस्ट शॉर्ट लिस्ट हुई है उसमें इनका भी नाम है। दो विकेट, बावन रन, दो विकेट, तीन विकेट, तीन विकेट, बहुत खतरनाक गेंदबाजी करते हुए नजर आए हैं और मौका पड़ने पे ये रन भी बना है। यहाँ पर आप देख सकते हो बावन रन, दो विकेट, तो जरूरत पड़ने पे ही रन भी बना सकते हैं। तेज तरह पारियां खेलते हैं और इंग्लैंड के खिलाफ नौ पारियों में तेरह विकेट ले चुके हैं, तो ये हमारी अगली पिक है। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी ये बेहतरीन पिक हो सकते हैं। उसके अलावा मोहम्मद नवाज को हम स्किप कर रहे हैं, आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो। मोहम्मद वसीम जूनियर को भी हम स्किप कर रहे हैं, फॉर्म अच्छा आप ट्राई कर सकते हो, चार विकेट, दो विकेट, नंबर्स बहुत ही अच्छे हैं, बट मेरी टीम में फिट नहीं बैठते। नजीम शाह भी इस वक्त उतने अच्छे फॉर्म में नहीं दिख रहे हैं, मोस्ट ऑफ टाइम विकेट लेस रह रहे हैं, तो मैंने इनको अभी नहीं लिया है। हरीश को मैंने अपनी टीम में लिया है, ग्यारह पारियों में तेरह विकेट ये ले चुके हैं इंग्लैंड के खिलाफ और इस वेन्यू पर दो विकेट लिए हैं। इंग्लैंड के खिलाफ दो विकेट, तीन विकेट, दो विकेट, हाल फिलहाल में बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दिए हैं और फॉर्म बहुत ही अच्छा है, तो ये फाइनल में अच्छी गेंदबाजी कर सकते हैं। और शाहीन शाह अफरीदी दो विकेट, चार विकेट, दो विकेट, पहले वाली धार वापस आ चुकी है और इंग्लैंड के खिलाफ भी तीन विकेट, दो विकेट, नंबर काफी अच्छे हैं, मुझे लगता है कि इस मैच में भी अच्छी गेंदबाजी कर सकते हैं, तो इनको मैंने अपनी टीम में पिक किया है। बात की जाए अगर इंग्लैंड की, तो इंग्लैंड की टीम में हमें कई सारे बदलाव देखने को मिल सकते हैं। आखिरी मुकाबले में मार्क वुड फिट नहीं थे, जॉर्डन आए लेकिन अच्छी गेंदबाजी की, तीन विकेट लिए, महंगे साबित हो रहे थे। मार्क वुड ज्यादा अच्छे फॉर्म में है, अगर वो फिट बैठते हैं तो वो आएंगे और मोस्ट प्रोबेबली 99% चांस है कि ये वापस आ रहे हैं। डेविड मलान फिट बैठते हैं तो फिलिप सॉल्ट को रिप्लेस कर सकते हैं। फॉर्म की बात की जाए तो एलेक्स हेल्स, एक बार जब ये खिलाड़ी स्टार्ट ले लेता है तो फिर रुकने का नाम ही नहीं लेता, बैक टू बैक बड़ी पारियां खेल रहा है। बटलर का विस्फोट भी आखिरी मैच में आया, दस विकेट से बड़ी जीत, बड़ा कॉन्फिडेंस इस टीम को प्रोवाइड करेगी। मिडिल ऑर्डर थोड़ा सा जो है स्ट्रगल कर रहा है, लेकिन इनके टॉप ऑर्डर में इतना दमखम है कि अकेले 200 का टोटल भी चेस कर सकते हैं। मिडिल ऑर्डर में liam livingstone, ben stokes, उसके अलावा मोइन अली जैसे खतरनाक बल्लेबाज जरूर हैं। साथ ही साथ डेविड मलान भी अब वापस आ रहे हैं। गेंदबाजी में मार्क वुड लगातार अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं और सैम करन भी अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, जो कि प्लेयर ऑफ द सीरीज होने के प्रबल दावेदार भी है। तो गेंदबाजी टीम की अच्छी हो रही है, बल्लेबाजी में विस्फोट है ही और मौका भी है, दस्तूर भी है, टीम फाइनल अपने नाम कर सकती है। आइए देखते हैं कि इनकी टीम से किन किन खिलाड़ियों को हमने अपनी टीम में शामिल किया है। तो सबसे पहले आते हैं जॉस बटलर, बहुत खतरनाक फॉर्म में है, अस्सी रन बनाया था, उससे पहले एक तिहत्तर की पारी हमें देखने को मिल रही है। पाकिस्तान के खिलाफ भी नंबर्स काफी अच्छे हैं, उनसठ, तैंतीस, आठ पारियों में एक सौ अड़तालीस रन बनाए। इस वेन्यू पर नंबर्स उतने अच्छे नहीं, लेकिन आखिरी मैच में जिस तरीके से खेलते हुए बटलर नजर आए थे, मुझे लगता है कि इस मैच में भी इनका विस्फोट हो सकता है और कप्तानी पारी आ सकती है, तो इनको हमने अपनी टीम में पिक किया है। एलेक्स हेल्स एक बार ये खिलाड़ी स्टार्ट ले लेता है तो रुकने का नाम ही नहीं लेता, बैक टू बैक इनके बल्ले से डिसेंट पारी आ रही है। पाकिस्तान के खिलाफ नंबर्स उतने अच्छे नहीं, इस वेन्यू पर इनका भी नंबर उतना अच्छा नहीं है, बट रिसेंट फॉर्म ये कहता है कि ये खिलाड़ी एक बार फिर से विरोधियों को हेल का अनुभव करवा सकता है। तो एलेक्स हेल्स मेरी दूसरी पिक। उसके अलावा David Malan back to back तीसरी पिक है। इस मैच में अगर वापस आते हैं तो इनको मैं अपनी टीम में लूंगा, अगर नहीं आते तो फिलिप सॉल्ट आते हैं तो फिलिप सॉल्ट को मैं अपनी टीम में लूंगा। फॉर्म की बात की जाए तो एक 82 की इनिंग देखने को मिली, एक 35 की इनिंग देखने को मिली और पाकिस्तान के खिलाफ आखिरी बार जब खेले थे तो अठहत्तर रन बनाए थे। मुझे लगता है कि इन, ये इनका भी बल्ला चल सकता है, अगर वापस आते हैं तो इनको हमने लिया है। ben stokes को स्किप कर रहे हैं, उसके अलावा हैरी ब्रुक को भी हम स्किप कर रहे हैं, आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो। liam livingstone एक सेंचुरी है इनकी पाकिस्तान के खिलाफ, तीन पारियों में एक सौ सैंतालीस रन बनाए, लगभग हर मैच में पचास के आसपास रन। तो मुझे लगता है कि इस मैच में इनका बल्ला चल सकता है। दो बैक टू बैक इन पाकिस्तान के खिलाफ तीन ही मैच खेले जिसमें से दो में अच्छा खेले हैं। हाल फिलहाल में नंबर उतने अच्छे नहीं है, बट बल्लेबाजी के साथ साथ गेंदबाजी भी ये करते हैं, विकेट्स भी लेकर दे सकते हैं। और अगर फाइनल का मौका है, फाइनल है, प्रेशर होगा, टॉप ऑर्डर कोलैप्स करता है तो इनकी बैटिंग जल्दी भी आ सकती है। तो ये हमारी अगली पिक है। मोइन अली को मैं स्किप कर रहा हूँ, आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो। पाकिस्तान के खिलाफ नंबर्स अच्छे हैं, इक्यावन, पचपन, उनतीस, back to back decent inning आई है, सोलह पारियों में दो सौ तिरसठ रन और सात विकेट ले चुके हैं, बट मेरी टीम में ये फिट नहीं बैठ रहे थे। सैम करन को मैंने अपनी टीम में लिया है और मुझे लगता है कि इस मैच में तीन चार विकेट लेते हुए नजर आ सकते हैं। इसी वेन्यू पर एक पारी में दो विकेट और रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो दो विकेट, दो विकेट, पांच विकेट, बहुत ही अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं। पाकिस्तान के खिलाफ भी हाल फिलहाल में अच्छी गेंदबाजी की है। क्रिस वोक्स को भी ट्राई किया जा सकता है। फॉर्म की बात की जाए तो फॉर्म ओके ओके है, बट पाकिस्तान के खिलाफ नंबर्स बहुत ही अच्छे हैं, तीन विकेट, सैंतीस रन, एक विकेट, एक विकेट, पंद्रह रन, एक विकेट, बट मेरी टीम में फिट नहीं बैठे थे, चार पारियों में सात विकेट ये ले चुके हैं। आदिल रशीद को भी मैं स्किप कर रहा हूँ, उतनी अच्छी गेंदबाजी नहीं कर रहे हैं। मार्क वुड को सीधे मैंने अपनी टीम में पिक किया है, तीन विकेट, तीन विकेट, दो विकेट और पाकिस्तान के खिलाफ दो ही मैच खेले हैं, दोनों ही मैचों में तीन तीन विकेट लिया है और वापस आते हैं तो एक बार फिर से तीन चार विकेट लेते हुए नजर आ सकते हैं। तो ये मेरी अगली पिक है और इसी वेन्यू पर इन्होंने एक मैच खेला है और उसमें इन्होंने तीन विकेट लिया था, तो ये हमारी अगली पिक है। आइए मैं आपको अपनी टीम दिखा देता हूँ। तो दो विकेट कीपर्स मेरी टीम में है, जॉस बटलर और मोहम्मद रिजवान। तीन बल्लेबाज मेरी टीम में है, एलेक्स हेल्स, babar azam और डेविड मलान। तीन ऑलराउंडर भी मेरी टीम में है, liam livingstone, सैम करन और शादाब खान। तीन गेंदबाज मेरी टीम में है, Mohammad sorry Mark Wood, Shaheen Afridi और हैरिस रऊफ। कैप्टन मैंने जॉस बटलर को, वाइस कैप्टन हेल्थ को बनाया है और इन दोनों के कॉम्बिनेशन के साथ आप सैम कुरान को भी ट्राई कर सकते हो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। बाकी फाइनल अपडेटेड टीम आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर ही देखने को मिलेगी, तो हमारा टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना और Real11 को जरूर डाउनलोड करना। फ्री गिवअवे वगैरह भी चलता रहता है। मेरा कूपन कोड INETV कैपिटल में यूज कर लेना, आपको पाँच हज़ार रुपये का बोनस भी मिल जाएगा। फाइनल अपडेटेड टीम के लिए टेलीग्राम है ही। तो आइए बात करते हैं पाँच के पंच की। तो हमारा पहला प्रेडिक्शन ये है कि जॉस बटलर मोहम्मद रिजवान से ज़्यादा रन बनाएंगे, दोनों ज़्यादा रन बना सकते हैं, बट बटलर रिजवान से ज़्यादा रन बनाएंगे। सैम करन तीन या तीन से ज़्यादा विकेट ले सकते हैं। हरीश रऊफ अपनी टीम की तरफ से लीडिंग विकेट टेकर हो सकते हैं और डेविड मलान अगर वापस आते हैं तो इस मैच में गेम चेंजर साबित हो सकते हैं आपकी जीएल टीम के। और इंग्लैंड की टीम ये फाइनल जीत रही है। जी हाँ, अकॉर्डिंग टू मी इंग्लैंड में be the winner of the final of the T twenty world cup 2022 और वर्ल्ड कप 1992 मेरे अकॉर्डिंग रिपीट नहीं हो रहा है। बाकी आपको क्या लगता है आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी और पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें और पहली बार चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। धन्यवाद।